Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको जीए का पार्ट कवर करवा रही हूँ आपके JKSSB class four की recruitment के लिए। देखिए, अभी तक हमने 90% सिलेबस कवर कर दिया हुआ है। अगर आपको इनकी वीडियोस देखनी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके JKSSB class IV की general awareness की प्लेलिस्ट में सारे टॉपिक्स चेक कर सकते हैं। अभी करंटली आपका INDIAN HISTORY चैनल पर एक्टिव है और जनरल साइंस चल रहा है जो आपको नेहा मैम और मेहनाज मैम पढ़ा रही हैं। सो लेट्स स्टार्ट। मैं ऑलरेडी आपको अभी तक uh, इसके थ्री लेक्चर्स करवा चुकी हूँ। This is your fourth lecture. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज़ चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स जिनका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उसे भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर Facebook पर आपको चैनल की जो है अपडेट्स मिलती रहती हैं। INSTAGRAM पर आपको जीके के कुछ टिप्स, जो जीके बाइट्स हैं वो आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। एंड TELEGRAM पर आपको चैनल की अपडेट्स के साथ साथ क्विजेज और जो लेक्चर्स हमारे चैनल पर होते हैं उन सब की पीडीएफ्स भी प्रोवाइड होती हैं। सो, मुझे बहुत बारी क्वेश्चंस आते हैं कि आप पीडीएफ्स की बात करते हैं तो पीडीएफ्स कहाँ पर होती हैं। आज तक जितने भी लेक्चर्स हुए हैं उन सब की पीडीएफ्स हमारे TELEGRAM चैनल पर अवेलेबल हैं, आप जाकर वहाँ से अपना मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं। Okay, so let's move forward. आज देखते हैं आज के लेक्चर में क्या है। आज मैं आपको MODERN HISTORY में इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में पढ़ाने लगी हूँ। लास्ट time मैंने आपको बताया था सारे गवर्नर जनरल्स के बारे में और उनसे रिलेटेड जो भी चीज़ें थी उनके बारे में। एंड then उसके बाद वाइसरॉय आ गए थे। आफ्टर 1885 इंडियंस को ऐसा लगा कि they should form a political party जिससे वो अपने जो मोटो हैं, जो फ्रीडम है इंडिया के लिए, उसे रिप्रेजेंट कर सकें। So then came the idea of Indian National Congress. इन्हें किसने फॉर्मेशन इसकी किसने की थी? It was formed by A O Hume. और अगर इंडियन uh, की बात की जाए तो किस इंडियन ने हेल्प की थी इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाने में, तो ही वॉज दादाभाई नारोजी। ठीक है, उस time पर वाइसरॉय कौन थे इंडिया के? ही वॉज लॉर्ड डफरिन। इसका मोटो क्या था? फ्रीडम। ठीक है, ये कहाँ पर uh, बनाई गई थी Indian National Congress? It was formed in Bombay. ठीक है, 72 जो मेंबर्स थे वो मिले थे और इंडियन नेशनल कांग्रेस फिर बनाई गई थी and it was formed in the year 1885। Okay, so Indian National Congress की जो मेन चार मीटिंग्स है, फर्स्ट फोर मीटिंग्स, उनके बारे में देख लेते हैं। So first meeting was held in the year, same year 1885, ठीक है, जिस जो हुई थी बॉम्बे में, और इन्हें लीड किया था किसने? डब्ल्यू सी बैनर्जी ने। ठीक है, तो फर्स्ट प्रेसिडेंट अगर आपको कभी भी पूछा जाए आईएनसी का कौन था, तो ही वॉज डब्ल्यू सी बैनर्जी। ठीक है, और फाउंडर कौन थे? ए ओ ह्यूम। और जो उनकी हेल्प किसने की थी? दादाभाई नारोजी ने।
ठीक है, उसके बाद 1886 में होती है सेकंड मीटिंग, वो कहाँ पे हुई? कैलकाटा में। कैलकाटा में हुई, वो उसके जो लीडर थे वो कौन थे? दादा भाई नारोजी। ठीक है, तो दादा भाई नारोजी जो थे वो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे आईएनसी के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के, जो कि माइनॉरिटी को रिप्रेजेंट कर रहे थे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट मीटिंग हुई है 1887 में मद्रास में, और इसे हेड किया था किसने? बदरुद्दीन तैयब जी ने। He was the first Muslim president of Indian National Congress. ये सब आपको याद रखना है। फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे, फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे, फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट कौन थे, फाउंडर कौन थे, ये सब क्वेश्चन जो हैं ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Then the next meeting that is important is in 1888, ये हुई थी इलाहाबाद में और इसे किया था जॉर्ज यूले ने, और ये थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट। ठीक है, तो आई होप आपको ये चारों मीटिंग्स याद हो जाएंगी अच्छे से। W C Banerjee first president of INC, Dadabhai Naoroji first president who represented minority, Badruddin Tyabji first Muslim president of INC. और आपको याद रखना है कि ये कहाँ पर हुई थी इनकी मीटिंग। अगर ये आ जाए कि बदरुद्दीन तैयब जी जो कि फर्स्ट प्रेसिडेंट, फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने कहाँ पर मीटिंग अटेंड की थी, तो इट वाज इन मद्रास। तो आपको ये पूरा टेबल याद रखना है। ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड। तो उसके बाद let's come to the point जहाँ पर बंगाल की पार्टीशन कर दी गई ब्रिटिशर्स के द्वारा। यहाँ पर इन्होंने बोला कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस से अच्छा है क्योंकि बंगाल बहुत बड़ा है, तो let's divide it into two areas जिससे एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से हुए। बट एक्चुअली में क्या रीज़न था मेन, हिंदूज और मुस्लिम्स को डिवाइड करना चाहते थे। तो यहाँ से पहली बार इन्होंने अपनी पॉलिसी चलाई, that was divide and rule. Okay, तो बंगाल की पार्टीशन में ही इनकी divide and rule policy first time implement हुई थी। इस time पर जो इनके वॉइसरॉय थे, ब्रिटिशर वॉइसरॉय थे, वो कौन थे? लॉर्ड कर्जन। ठीक है, इन्हीं के अंडर ये रॉयल प्रोक्लेमेशन हुई थी जहां पर बंगाल को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया था, ईस्ट बंगाल जिसे ढाका बोला जाता था और वेस्ट बंगाल जिसे कैलकाटा बोला जाता था। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? कम्युनल टेंशन पैदा करना हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में। ठीक है, फिर आगे मैं और भी बताऊंगी कि कैसे कैसे इन्होंने इंक्रीज किया उस टेंशन को। देन अब क्योंकि हिंदू मुस्लिम में इन्होंने फूट तो डाल ही दिए, तो ऑब्वियसली सब लोग ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस पे तो बिलीव करने नहीं वाले अब। तो मुस्लिम्स ने क्या किया, अपनी एक अलग से पार्टी बनाई। It was All India Muslim League, जिसे फॉर्म किया गया है 1906।
में। देखो 1905 में बंगाल की पार्टीशन हुई और नेक्स्ट ईयर ही मुस्लिम लीग बन गई, ठीक है। और इसे किसने बनाया? आगा खां और सलीमुल्लाह खान ने, ठीक है। मैं आपको सिर्फ उतना ही कराऊँगी जितना आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज, अ, बताने को हिस्ट्री में बहुत कुछ है, बट लेक्चर्स खींचने वाली बात हो जाएगी और वो आपके एग्जाम्स में आएँगे भी नहीं, तो फ़ायदा कुछ भी नहीं है। तो let's focus on the facts जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। Okay, so let's move forward. Then came the Calcutta session, जो कि लीड किया था दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने किया था लीड। और इस time पर पहली बार स्वराज की बात हुई थी और स्वराज को एज अ गोल माना गया था इंडियन पीपल। स्वराज मीन्स कि सेल्फ इंडिपेंडेंस, ठीक है। फिर उसके बाद come came the meeting of Surat. 1907 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की मीटिंग हुई थी सूरत में। अब इस time तक क्या था कि कांग्रेस ऑलरेडी दो गुटों में बट चुका था। एक थे एक्सट्रीमिस्ट जो, अ, जो, जो थे, इनको, अ, हिंदी में अगर बोला जाए तो नरम दल और गरम दल बोला जाता है। एक्सट्रीमिस्ट जो मतलब जो वॉयलेंस को, अ, आगे रखकर अपनी बातें, अ, प्रेजेंट करना चाहते थे ब्रिटिशर्स के सामने, और मॉडरेट्स जो थे वो मतलब लाइक, अ, लाइक आप मान लीजिए बातों के ज़रिए या फिर, अ, प्रोटेस्ट के ज़रिए करना चाहते थे ये सब। तो मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट ये दो ग्रुप्स डिवाइड हो गए थे। और ये हुआ कहाँ पर? सूरत स्प्लिट में। इस सूरत की जो आपकी, अ, इन-, इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ था उसके लीडर कौन थे? डॉक्टर रास बिहारी घोष, ठीक है। अब आपको ये भी याद रखना है कि एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स के जो हेड थे वो कौन-कौन थे, ठीक है। तो अगर एक्सट्रीमिस्ट की मैं बात करूँ तो एक्सट्रीमिस्ट के जो हेड थे वो आपको याद रखना है लाल बाल ता, आ, हाँ, आ, एक सेकेंड, हाँ, लाल बाल पाल, ठीक है, ये, ये र-, लाल बाल पाल और जी के गोखले, ठीक है। तो कौन, अ, तिलक, लाजपत राय, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल, ये तीनों कौन थे? एक्सट्रीमिस्ट के लीडर्स थे। और मॉडरेट्स के लीडर्स कौन थे? जी के गोखले, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि एक्सट्रीमिस्ट के कौन थे और मॉडरेट्स के कौन थे। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स हुए, उसके बाद मॉर्ले मिंटो जो लॉर्ड मिंटो थे उस time के वाइसरॉय, और, अ, मॉर्ले जो उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, इन्होंने ट्राई किया वापस से कम्युनलिज्म, अ, ट्राई किया हिंदू मुस्लिम्स में लाने के लिए। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट्स बना दिए मुस्लिम्स के लिए। इससे मुस्लिम्स को लगा कि मुस्लिम्स को अपनी चीज़ें जो हैं वो खुद अटेन करनी पड़ेंगी, ठीक है। मतलब कि मुस्लिम्स को लगा कि कोई भी हिंदू लीडर जो है वो मुस्लिम्स के लिए काम नहीं करेगा, तो इसके अकॉर्डिंगली क्या था, इस रिफॉर्म के अकॉर्डिंगली कि मुस्लिम जो हैं वो सिर्फ आ, मुस्लिम कैंडिडेट्स को ही वोट कर सकते हैं, ठीक है। तो उससे ये हुआ कि अगर आप जिताना चाहते हो अपने किसी मुस्लिम कैंडिडेट को तो आप करिए उसे वोट, कोई हिंदू उन्हें वोट नहीं करेगा, ठीक है। Then came Delhi Darbar. Delhi Darbar जो था वो एक्चुअली में किंग जॉर्ज फाइव और क्वीन मैरी की कोरोनेशन, मतलब इनकी जो राज्य अभिषेक था उनके लिए किया गया था इंडिया में, ठीक है। इस time पर ये नए एम्परर और एम्प्रेस बने थे। इनके time पर वॉइसरॉय कौन थे? लॉर्ड हार्डिंगे, ठीक है। इसी दिल्ली दरबार में जो कि 1911 में हुआ था, इसी दिल्ली दरबार में दिल्ली की दिल्ली को कैपिटल बना दिया गया था इंडिया का, कलकत्ता से शिफ्ट करके, और जनगणमन भी फर्स्ट time यहीं पे गाया गया था। इसी में बात की गई थी, यहीं पे देखो पार्टीशन ऑफ बंगाल जो था वो कैंसिल कर दिया गया था, क्योंकि बहुत प्रोटेस्ट हुआ था कि आप मत करिए बंगाल को डिवाइड। और इसी में प्रपोज किया गया था कि बंगाल से दो नए रीजन्स बन जाने चाहिए, ओडिशा और बिहार, ठीक है। Let's move forward. Then इसी दौरान एक और पार्टी uh, का फॉर्मेशन हुआ, इट वाज गदर पार्टी। इसमें आपको सिर्फ ये याद रखना है कि it was formed by Lala Hardayal, Tarak Nath और सोहन सिंह बाखना। और इसके जो हेड क्वार्टर्स थे, मेजरली इसके जो हेड क्वार्टर्स थे that was in San Francisco, ठीक है। और ये 1913 में बनी थी। इसके बाद नेक्स्ट हमारा आ जाता है गांधीयन एरा, जो मैं आपको पढ़ाऊंगी आपकी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। ये हो गया अभी तक आपका जो इंडियन नेशनल कांग्रेस किस तरह से फॉर्म हुई, क्या हुआ, क्या सेशंस हुए, क्या बीच में उनके बीच में आ, जो है जो भाव, जो आइडियाज हैं उनकी किस तरह से सेपरेशन होगी, इसकी वजह से मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट बन गए, ठीक है। तो ये आज के लिए आपके पास फाइव क्वेश्चंस हैं जिनके आपको आंसर्स करने हैं, और इसके आंसर्स आपको आ, इसी वीडियो में आपको मिल जाएंगे। एक क्वेश्चन है जो आपको लास्ट वीडियो से उठाकर मैंने दिया हुआ है। Other than that I I want to announce कि आज शाम को सात बजे आपका क्विज होने वाला है टेलीग्राम ग्रुप पर। अभी तक आपके फोर लेक्चर्स हो चुके हो चुके हैं आपके MODERN HISTORY के, तो इन्हीं फोर लेक्चर्स से रिलेटेड क्विज जो है आपका शाम को सात बजे टेलीग्राम ग्रुप पर होगा। So don't forget to come to the group at seven o'clock, seven P M, ठीक है। तो सात बजे मिलते हैं अब शाम को, और देखते हैं कि अभी तक जो आपने चार लेक्चर्स पढ़े हैं उनकी आपकी कितनी आपकी रिविजन हुई है और कितना आपने याद रखा है उन्हें। तो with that keep studying hard and thank you so much.